नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के कोड 347 पुस्तक दो के पाठ 12 माया का अध्ययन करने जा रहे हैं। हमने अभी तक क्या जाना? हमने अभी तक जाना कि अद्वैत वेदांत में माया की क्या आवश्यकता है। माया शब्द का अर्थ क्या है? माया का लक्षण क्या है? माया को अनादि क्यों कहते हैं? माया भाव रूप है या अभाव रूप है? माया की निवृत्ति किससे होती है? माया को त्रिगुणात्मिका क्यों कहा जाता है? और माया को सत और असत रूप से अनिर्वचनीय क्यों कहा जाता है? इन सब चीज़ों का ज्ञान हमने अभी तक किया। अब हम यह जानने जा रहे हैं कि माया यदि है तो उसकी सत्ता में क्या प्रमाण है? माया का यदि अस्तित्व है तो हम उसे कैसे जान सकते हैं? दूसरा, माया और अविद्या में क्या भिन्नता, क्या अभिन्नता है? अर्थात अद्वैत वेदांत में माया के लिए अज्ञान, अविद्या इत्यादि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो क्या माया और अविद्या में कोई अंतर है या ये दोनों एक हैं? इसका ज्ञान भी हम प्राप्त करेंगे। साथ ही माया एक है या अनेक है, इस तथ्य का ज्ञान भी हम प्राप्त करेंगे। क्या माया प्रत्येक जीव में भिन्न भिन्न है या माया सभी जीवों में एक समान है? जब हमें किसी वस्तु का अज्ञान होता है तो उस वस्तु का आश्रय क्या है, उस वस्तु का विषय क्या है, यह भी हम जानेंगे। अर्थात इसी प्रक्रम में हम यह जानेंगे कि माया का आश्रय क्या है और माया का विषय क्या है। साथ ही हमने यह बताया था कि ईश्वर जो है वो अपनी उपाधि माया के द्वारा इस जगत का उपादान कारण होता है और स्वयं में विद्यमान चेतना के माध्यम से इस विश्व का निमित्त कारण होता है। तो माया इस जगत का उपादान कारण कैसे है, वो भी हम इस पाठ के अध्ययन के दौरान जानेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि माया यदि है तो उसकी सत्ता में क्या प्रमाण है। अद्वैत वेदांत में माया की सत्ता में तीन प्रमुख प्रमाणों की चर्चा हुई है। एक अनुभव, दूसरा श्रुति और तीसरा अर्थापत्ति। पहले हम अनुभव प्रमाण पर चर्चा करते हैं। अनुभव प्रमाण, क्या अनुभव से माया का अस्तित्व सिद्ध होता है? बिल्कुल, अनुभव से माया का अस्तित्व सिद्ध होता है। कैसे सिद्ध होता है? कि जब हमको किसी वस्तु का ज्ञान नहीं होता तब हम कहते हैं अहम अज्ञ इत्यादि अनुभवात, अर्थात मैं अज्ञानी हूँ इस अनुभव से। हम ये कहते हैं कि मुझे इसका ज्ञान नहीं है, मैं अज्ञानी हूँ।
अब माया अर्थात अज्ञान है, तभी तो उसका अनुभव होता है। मैं अज्ञानी हूँ, अर्थात मुझमें अज्ञान है, तभी तो मैं अज्ञानी हूँ। तो यह जो है, यह अनुभव है। अनुभव के माध्यम से माया की सत्ता प्रमाणित होती है। जो वस्तु अस्तित्व में ही नहीं होती है, उसका ज्ञान हमें किसी भी प्रमाण से नहीं होता। उदाहरण के लिए बंध्या पुत्र, बांझ का बेटा। बांझ का कभी कोई बेटा नहीं होता, इस नाम की कोई वस्तु होती ही नहीं जगत में, तो उसका कोई प्रमाण नहीं होता। इसी प्रकार शशशृंग अर्थात खरगोश के सींग, खरगोश के कभी सींग नहीं होते, इसलिए उसका कोई अनुभव हमें नहीं होता। या हम कहें कि आकाश में पुष्प, अब आकाश में पुष्प कभी नहीं होता, तो इस प्रकार की कोई वस्तु, ये तीनों वस्तुएं असत है, इसलिए इनका किसी प्रमाण से ज्ञान हमें नहीं होता। इसके विपरीत माया का ज्ञान हमें अनुभव प्रमाण से होता है, मैं अज्ञानी हूँ इस अनुभव से। माया के सत्ता में दूसरा जो प्रमाण अद्वैत वेदांत में विवेचित हुआ है वो है श्रुति। श्वेताश्वतरोपनिषद की इस श्रुति को आप देखिए। ते ध्यान योगानुगतानुपश्यन देवात्म शक्तिम स्वगुणैर निगूढ़ाम, अर्थात उन ब्रह्मवादियों ने जगत कारण की मीमांसा करते हुए, अर्थात जगत का कारण क्या है यह सोचते हुए, ध्यान योगानुगतानुपश्यन, ध्यान योगानुगत अर्थात ध्यान योग से समाहित होकर अनुपश्यन देखा। किसको देखा? देवात्म शक्तिम, परमात्म देव की आत्मभूता माया शक्ति को देखा, जो कैसी थी? स्वगुणेर निगूढ़ाम, अपने ही सत्व रजस तमसादि गुणों से ढकी हुई थी। तो यहाँ पर देवात्म शक्तिम शब्द प्रयोग किया है, अर्थात उस परमात्मा की आत्मशक्ति को देखा। आचार्य शंकर ने आत्मा को परमेश्वर की शक्ति कहा है। अव्यक्त नामनी परमेश शक्ति रनाद्य विद्या त्रिगुणात्मिका परा, अर्थात वह अव्यक्त नामनी है और परमेश शक्ति है, परमेश शक्ति ही। तो उसको श्रुति प्रमाण से यहाँ सिद्ध किया। साथ ही अद्वैत वेदांत में तीन प्रस्थान माने गए हैं। श्रुति प्रस्थान जिसको उपनिषद कहते हैं, स्मृति प्रस्थान जिसे भगवत गीता कहते हैं, न्याय प्रस्थान जिसको ब्रह्मसूत्र कहते हैं। स्मृति प्रस्थान को भी अर्थात भगवत गीता को भी अद्वैत वेदांत में प्रमाण की, शब्द प्रमाण की कैटेगरी में लिया गया है। अद्वैत वेदांत भगवत गीता में भी स्मृति प्रमाण के द्वारा माया की सत्ता को सिद्ध किया है। अज्ञानेनावृतम ज्ञानम तेन मुह्यन्ति जन्तवः, अर्थात अज्ञान से ही यह ज्ञान आवृत्त है, अर्थात माया से ही ब्रह्म आवृत्त है। तेन मुह्यन्ति जन्तवः, उसी से जो समस्त मनुष्य हैं, उसी से जो समस्त जंतु हैं, वो सब मोहित हो जाते हैं। अर्थात यहाँ पर भी स्मृति प्रमाण माया की सत्ता को सिद्ध कर रहा है। एक प्रमाण हमने देखा अनुभव प्रमाण, दूसरा देखा स्मृति प्रमाण। अब हम तीसरे प्रमाण की चर्चा करते हैं, अर्थापत्ति प्रमाण। अर्थापत्ति क्या है?
वेदांत परिभाषा में कहा गया है, तत्रोपाद्य ज्ञानी नोपादक कल्पनम अर्थापत्ति। ही अर्थात उपाद्य कार्य के ज्ञान से उत्पादक कारण की जो कल्पना है, वो अर्थापत्ति है। जैसे उदाहरण के लिए, पीनो देवदत्त है दिवाम न भोंगते अर्थात मोटा देवदत्त दिन में नहीं खाता। यहाँ दो चीज़ें, एक तो देवदत्त मोटा है और दिन में उसको कभी नहीं देखा गया कि वह खा रहा है। इसका मतलब वो कभी तो खाता होगा। तो हमने यहाँ पर कल्पना की कि वह रात्रि में भोजन करता होगा। तो रात्रि भोजन यहाँ पर क्या हो गया? अर्थापत्ति। रात्रि भोजन की यहाँ पर अर्थापत्ति हो गई। मोटा देवदत्त को देखकर जो दिन में नहीं खाता, ये कार्य है। और इसका कारण क्या है? रात्रि भोजन। अब यहाँ पर यह अर्थापत्ति भी दो प्रकार की होती है। एक होती है दृष्टार्थार्थापत्ति और एक होती है श्रुतार्थार्थापत्ति। दृष्ट अर्थ को देखकर अदृश्य अर्थ की जो कल्पना है, उसको हम कहते हैं दृष्टार्थार्थापत्ति। जैसे अभी हम, हमने कहा था कि हमने देवदत्त को देखा, जो मोटा है पर दिन में कभी खाता हुआ नहीं देखा गया तो हमने रात्रि भोजन की कल्पना की। तो ये हो गया दृष्ट अर्थ को देखकर अदृष्ट अर्थ की कल्पना। दूसरा होता है श्रुतार्था अर्थापत्ति अर्थात श्रुत विषय को सुनकर अश्रुत विषय की कल्पना करना, अश्रुत अर्थ की कल्पना करना। उदाहरण के लिए हम कहीं से गुजर रहे थे और हमने सुना कि देवदत्त जीवित है परंतु घर में नहीं है। इसका मतलब क्या है कि देवदत्त बाहर गया है। तो ये देवदत्त के बाहर जाने की हमने कल्पना की, इसको हम कहते हैं श्रुतार्था अर्थापत्ति। अब माया की सत्ता को यहाँ पर दृष्टार्थार्थापत्ति और श्रुतार्थार्थापत्ति दोनों की माध्यम से सिद्ध किया गया है। जैसे दृष्टार्थार्थापत्ति का उदाहरण हम देखते हैं कि ब्रह्म नित्य प्राप्त है और स्वयं प्रकाश है, परंतु न तो ब्रह्म ही है और ना ही भाषित हो रहा है। एक तरफ़ तो हम कह रहे हैं कि ब्रह्म सर्वत्र व्याप्त है, दूसरी तरफ़ हमको यह देखने को मिल रहा है कि ब्रह्म तो कहीं दिखाई नहीं देता। इससे हमने एक अर्थ की कल्पना की कि माया रूपी आवरण ने ब्रह्म को ढक रखा है, इसलिए ब्रह्म हमको दिखाई नहीं देता, इसलिए ब्रह्म का हमको ज्ञान नहीं होता। इससे भी माया की सत्ता सिद्ध होती है। दृष्टा अर्थार्थापत्ति से माया की सत्ता सिद्ध होती है। दूसरा है श्रुता अर्थार्थापत्ति। श्रोतव्यो मंतव्यो निदिध्यासितव्य। बृहदारण्यकोपनिषद में कहा गया है कि आत्मा को सुनो, आत्मा का मनन करो और आत्मा का ध्यान करो। तो यहाँ प्रश्न यह उठता है कि भाई आत्मा को क्यों सुने, आत्मा का मनन क्यों करें, आत्मा का ध्यान क्यों करें? तो यहाँ एक अर्थ की हमने कल्पना की, श्रुत अर्थ को देखकर कि माया को, आत्मस्वरूप को आवृत करने वाला अज्ञान विद्यमान है। उस अज्ञान को दूर करने के लिए आत्मा को सुनो, आत्मा का मनन करो और आत्मा का ध्यान करो। इस प्रकार यहाँ दृष्टा अर्थार्थापत्ति और श्रुतार्थार्थापत्ति के माध्यम से माया की सत्ता सिद्ध होती है। इस प्रकार हमने माया की सत्ता में अनुभव, स्मृति और अर्थापत्ति प्रमाण की जानकारी प्राप्त की। अब हम यह देखते हैं कि अद्वैत वेदांत में माया के लिए अज्ञान शब्द, अविद्या शब्द इत्यादि प्रयोग किया जाता है। तो क्या माया और अविद्या एक है या इनमें कोई अंतर है?
प्रारंभिक अद्वैत वेदांत में माया और अविद्या के लिए एक ही शब्द का प्रयोग किया गया है। शंकराचार्य कहते हैं अपने शंकर भाष्य में कि अविद्यात्मिका ही बीज शक्ति रव्यक्त पद निर्देश्या परमेश्वराश्रया मायामयी महासुषुप्ति यश्याम स्वरूप बोध रहिता शेरते संसारिणो जीवा। अर्थात अविद्या ही बीज शक्ति है, जो कैसी है, ईश्वर का आश्रय लिए हुए है, परमेश्वराश्रया। और इसी को क्या कहते हैं, महासुषुप्ति ही, इसी को महासुषुप्ति है कहते हैं। यश्याम जिसमें अपने बोध से रहित संसारिक जीव सोते हैं। अब आप ये देखिए, यहाँ पर परमेश्वराश्रया माया के लिए अविद्यात्मिका अर्थात अविद्या शब्द का प्रयोग किया है। तो आचार्य शंकर की दृष्टि में माया और अविद्या एक है। सुरेश्वराचार्य को देखिए, बृहदारण्यक उपनिषद भाष्य वार्तिक में क्या कहते हैं, स्वतस्त्व अविद्या भेदोपि मनागपि न विद्यते। अर्थात माया और अविद्या दोनों में कोई अंतर नहीं है, दोनों एक ही हैं। वाचस्पति मिश्र भामती टीका में कहते हैं, अविद्या शक्तिर माया आदि शब्दवाच्या, अर्थात जो अविद्या शक्ति है वही माया शब्द से कही जाती है। वाचस्पति मिश्र के मत में भी माया और अविद्या एक है। प्रकाशात्मयति विवरण टीका में कहते हैं, तस्मात् ब्रह्मेव स्वमायया अविद्या विवर्तते, इसीलिए ब्रह्म ही अपनी माया से, अपनी अविद्या से विवर्त होता है, प्रकट होता है, अभिव्यक्त होता है। तो यहाँ पर माया के साथ साथ अविद्या शब्द का प्रयोग भी किया। तो आचार्य शंकर की दृष्टि में, भामतीकार की दृष्टि में, विवरणकार की दृष्टि में जो है वो माया और अविद्या एक है। पर क्या हुआ, कालांतर में जब शांकर वेदांत आगे बढ़ा तब यह महसूस किया गया कि ईश्वर और जीव में यदि भेद हमको करना है तो अविद्या और माया में अंतर स्पष्ट करना आवश्यक है। वस्तुतः है तो दोनों एक ही, पर दोनों में कुछ भेद है। वो क्या है? विद्यारण्य मुनि पंचदशी में कहते हैं, सत्व शुद्धि विशुद्धिभ्याम माया विद्ये च द्वेमते माया बिंबो वशीकृत्य ताम शात सर्वज्ञ ईश्वर है अविद्या वशगस्त्वन्यः वेचित्र्याद अनेकदा। अर्थात सत्व शुद्धि, माया उपाधि है ईश्वर की जो विशुद्ध सत्व प्रदान है, सत्व शुद्धि अर्थात ऐसी उपाधि जो विशुद्ध सत्व प्रदान है, जो ईश्वर की उपाधि है, वो है माया। और जब ब्रह्म माया से युक्त होता है तब वह ईश्वर बन जाता है। इसी प्रकार अविद्या जो है वो उपाधि है जीव की जो मलिन सत्व प्रदान है। सत्व शुद्धि विशुद्धिभ्याम विशुद्धिभ्याम माया अविद्ये च द्वे मते, माया और अविद्या दो कही जाती है, सत्व शुद्धि और अशुद्धि से। तो जो माया की जो मलिन सत्व प्रदान जो उपाधि है वही अविद्या है। अर्थात जब ब्रह्म अविद्या से युक्त होता है तब वह जीव कहलाता है। तो माया और अविद्या में क्या अंतर हुआ? माया ईश्वर की उपाधि है जो विशुद्ध सत्व प्रदान है। विशुद्ध सत्व प्रदान का मतलब क्या है कि माया का जो सत्व है वो तम और रजस से अभिभूत नहीं होता, तम और रजस से संयुक्त नहीं होता। और अविद्या जो है वो जीव की उपाधि है जो मलिन सत्व प्रदान है। अर्थात अविद्या का जो सत्व है वो रजस और तम से अभिभूत हो जाता है, अर्थात उन्हीं से मिश्रित हो जाता है। इसीलिए जीव अल्पज्ञ होता है और ईश्वर सर्वज्ञ होता है।
अब एक और चीज़ हमें देखनी है कि क्या अविद्या एक है या अविद्या प्रत्येक जीव में भिन्न है। इस विषय में भी हमको यहाँ अद्वैत वेदांत में दोनों प्रस्थानों में भेद दिखाई देता है। अद्वैत वेदांत के दो प्रस्थान हैं, एक है भामती प्रस्थान और एक है विवरण प्रस्थान। तो जो भामती प्रस्थान है वो है वाचस्पति मिश्र का, जो अनेक जीववाद को स्वीकार करते हैं। अविद्या जो है प्रत्येक जीव में भिन्न भिन्न है। उन्होंने क्या उदाहरण दिया है? यथा ही बिंबस्य मणिकृपाणादयो गुहा एवं ब्रह्मणोपि प्रतिजीव भिन्ना अविद्या गुहा इति। अर्थात जिस प्रकार जो बिंब है, मुख है, उसको जब आप मणि में देखते हो तब आपका स्वरूप भिन्न दिखाई देता है। उसी को जब आप दर्पण में देखते हो तब उसका भिन्न रूप दिखाई देता है। और जब आप अपने मुख को तलवार में देखोगे तो उसका रूप भिन्न दिखाई देगा। कहीं पर वह चौकोर, कहीं पर गोलाकार, कहीं पर त्रिकोणाकार, इस प्रकार दिखाई देगा। तो इसी प्रकार जब ब्रह्म जो है वो अलग अलग अविद्याओं में जब प्रतिबिंबित होता है अलग अलग जीवों में, तो उसका स्वरूप भिन्न भिन्न होता है। इसलिए अविद्या प्रत्येक जीव में भिन्न भिन्न होती है। यदि हम एक ही माने, अविद्या को यदि एक माना जाएगा तो यहाँ एक समस्या होगी कि एक जीव यदि मुक्त हो गया तो सभी जीवों को मुक्त मानना पड़ेगा, क्योंकि आपने सभी में समान अविद्या मानी है। तो इसीलिए वाचस्पति मिश्र ने अनेक जीववाद को स्वीकार किया है। दूसरा जो प्रस्थान है वो है विवरण प्रस्थान प्रकाशात्मयति का। वो कहते हैं कि अविद्या तो एक ही है, परंतु अवस्था भेद से यह अनेक सिद्ध होती है। जब हम उस परमेश्वर की शक्ति को देखते हैं, जब वह सृष्टि करती है, तब उसकी एक शक्ति है, उसको कहते हैं विक्षेप। That is the projection power, विस्तार की शक्ति। तो सृष्टि इसी से ही होती है। तो यह जो शक्ति होती है ये कहलाती है माया, विक्षेप प्राधान्यन माया और आच्छादन प्राधान्यन अविद्या। अर्थात जब वह ब्रह्म को ढकती है तब फिर वह अविद्या कहलाती है। जब वही सृष्टि करती है विक्षेप शक्ति के माध्यम से तब वह माया कहलाती है। जब वही शक्ति ब्रह्म के ज्ञान को ढकती है, ब्रह्म को ढक लेती है, जिससे जीव इस संसार में भटकता है, बंधन में से युक्त हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं अविद्या। यहाँ पर जो वो शंका की गई थी कि एक ही यदि हम अविद्या को एक मानेंगे तो एक जीव के मुक्त होने पर सभी जीव मुक्त हो जाएँगे, तो प्रकाशात्म यति ने कहा ऐसा नहीं है। जिस जीव में विद्या का अर्थात ब्रह्म ज्ञान का उदय होगा वह जीव मुक्त हो जाएगा, और जिस जीव में ब्रह्म ज्ञान का उदय नहीं होता है वह बद्ध रहता है। अब एक और हमको तथ्य पर चर्चा करनी है कि माया का अविद्या का आश्रय तथा विषय क्या है। देखिए, जब हम ये कहते हैं कि मुझे घड़े का अज्ञान है, तो यहाँ प्रश्न उठता है कि घड़े का अज्ञान किसमें है? मुझमें, अर्थात जीव में। और वह अज्ञान किसका है? घड़े का। तो यहाँ पर जिसमें अज्ञान है वह उसका आश्रय है, अर्थात जीव उसका आश्रय है, और जिसका अज्ञान है अर्थात घड़े का, तो वह उसका विषय हो गया। तो अब जब हम कहते हैं मुझे ब्रह्म का ज्ञान नहीं है या मुझे ब्रह्म का अज्ञान है, तो ऐसी दृष्टि में यहाँ अज्ञान का आश्रय या विषय क्या कहा जाएगा? वाचस्पति मिश्र के मत में अविद्या का आश्रय जीव है और विषय ब्रह्म है। क्यों?
क्योंकि ब्रह्म का ज्ञान किसमें नहीं हो रहा? जीव में। किसका अज्ञान हो रहा है? ब्रह्म का। इसलिए ब्रह्म क्या हो गया? विषय। और जिसमें अज्ञान हो रहा है, वो जीव हो गया उसका आश्रय। वो कहते हैं, ना अविद्या ब्रह्माश्रया किंतु जीवे। कि अविद्या जो है, वो ब्रह्म का आश्रय नहीं, ब्रह्म में आश्रित नहीं है, अभी तो जीव में आश्रित है। क्योंकि ब्रह्म तो शुद्ध है। यदि उसको माया का आश्रय मान लेंगे, यदि अविद्या से युक्त मान लेंगे, तब तो ब्रह्म अशुद्ध हो जाएगा। इसीलिए जीवादिकरणाप्य विद्या निमित्ततया विषयतया वा ईश्वरम आश्रयत, कि वो वस्तुतः रहती तो जीव में ही है, पर निमित्त रूप से फिर वो ईश्वर का आश्रय लेकर के सृष्टि की रचना करती है। प्रकाशात्म यति कहते हैं कि अविद्या का आश्रय और विषय दोनों ही ब्रह्म है। एकस्मिन्ने वस्तुनि आश्रयत्व आवरणं चेति कृतद्वयं संपादयति, यथा न ही तमो वस्तुद्वयम अपेक्षम अवभासते। अर्थात जिस प्रकार मान लो एक कमरे में अंधेरा है तो हम कहेंगे कि अंधेरे का आश्रय क्या है? अंधेरे का आश्रय भी कमरा है। और अंधेरे का विषय क्या है? किसका अंधेरा हो रहा है? कमरे का ही अंधेरा हो रहा है। इसीलिए कमरा ही अंधेरे का आश्रय है और कमरा ही अंधकार का विषय है। इसी प्रकार माया का आश्रय और माया का विषय दोनों ही ब्रह्म है। तो अब समस्या यह है कि जो यदि अविद्या का आश्रय ब्रह्म है तो फिर जीव और ईश्वर में क्या भेद है? तो फिर तो ईश्वर भी अल्पज्ञ हो जाएगा। तो उन्होंने कहा, ऐसा नहीं होगा। यथा मुख मात्र संबंधी दर्पणादिकम बिंब प्रतिबिंबो विभज्य एवातिशयम अदाति अवदाति तद्वत। अर्थात जिस प्रकार जब हम अपना प्रतिबिंब दर्पण में देखते हैं तो जो दर्पण है वो हमारे प्रतिबिंब को ही मलिन छोटा बड़ा कर सकता है, हमारे मुख को छोटा बड़ा नहीं कर सकता। उसी प्रकार वह क्या करता है, वह जीव में ही अतिशय पैदा करता है, जीव में अल्पज्ञत्व पैदा करती है विद्या, ब्रह्म में अल्पज्ञत्व पैदा नहीं करती। इस प्रकार विवरण जो संप्रदाय है उसमें माया या विद्या का आश्रय और विषय दोनों ब्रह्म को माना है, और भामती संप्रदाय में माया अथवा अविद्या का आश्रय जीव को माना है और उसका विषय जो है वो ब्रह्म को माना है। एक बहुत ही सुंदर कारिका हमको अद्वैत वेदांत में दिखाई देती है संक्षेप शारीरकम में, जिसमें यह स्पष्ट कर दिया है कि अविद्या का आश्रय और विषय क्या है। आश्रयत्व विषयत्व भागिनी निर्विभाग चितिरेव केवला पूर्व सिद्ध तमसो ही पश्चिमो नाश्रयो भवति नापि गोचर है। शारीरक का सर्वज्ञात्म मुनि कहते हैं कि अविद्या के आश्रय और विषय का भेद का निराकरण यहाँ पर करते हैं। वो कहते हैं कि निर्विभाग चिति अर्थात ब्रह्म, क्योंकि उसमें कोई विभाग नहीं है, ना उसमें माया का विभाग है, ना जीव का विभाग है, ना स्वयं ब्रह्म का विभाग है, इसलिए उसको कहते हैं निर्विभाग चिति। चिति मतलब चेतन। तो जो निर्विभाग चिति है अर्थात ब्रह्म है, वही अविद्या का आश्रय तथा विषय दोनों है, जीव नहीं है। क्यों? पूर्व सिद्ध तमसो ही पश्चिमो नाश्रयो भवति नापि गोचर है। अर्थात पूर्व सिद्ध अविद्या का जीव न तो आश्रय बन सकता है ना ही विषय बन सकता है। कहने का मतलब है यहाँ पर तमस शब्द को कहा गया है पूर्व सिद्ध, तमस को पूर्व सिद्ध कहा गया है। तमस अर्थात अंधकार, अविद्या वो पूर्व में विद्यमान है। किससे पूर्व विद्यमान है? जीव से।
तो जीव बाद में हुआ है तो उसको यहाँ पर कहा है पश्चिम। पूर्व सिद्ध तमसो ही पश्चिमो। अर्थात जो अविद्या है वो पहले से ही सिद्ध है और जीव उसके बाद में आया है। तो जो बाद में जिसकी सत्ता है वो पूर्व सिद्ध वस्तु का न तो आश्रय हो सकता है, न ही विषय हो सकता है। इस प्रकार हमने जाना कि माया जो है उसकी सत्ता में क्या प्रमाण है, अनुभव प्रमाण क्या है, स्मृति प्रमाण क्या है, अनुभव प्रमाण किस तरह से है। हमने यह भी देखा कि माया का आश्रय तथा विषय क्या है, माया एक है या अनेक है। इन सब तथ्यों का ज्ञान हमने इस पाठ के दौरान प्राप्त किया। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग इससे लाभान्वित हुए होंगे। हार्दिक धन्यवाद।